सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। मैं बहुत अच्छी हूँ, खुश हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे आप लोग के लिए नई नई रेसिपी लेके आ रही हूँ। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए, आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So welcome to my channel quick and easy recipe with Anjali. So I am back here with new recipe जो कि है kachori. Kachori है और प्लेन सी सिंपल सी आलू मटर की सब्जी है, जैसा कि आप लोग इस वीडियो में देख ही सकते हैं। तो ये जो kachori है मैंने बहुत ही अनोखी रेसिपी के साथ मैंने बना के तैयार की है और प्लेन सी आलू मटर की सब्जी है, बहुत ज़्यादा मेहनत वाली नहीं है। आपने ना कचौरियाँ तो बहुत खाई होगी, लेकिन मेरा दावा है कि आपने ये kachori इस चीज़ से बनी हुई kachori नहीं खाई होगी आपने, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा आप लोग का टाइम वेस्ट ना करते हुए मैंने ये kachori कैसे बनाई है, इसमें क्या-क्या लगा है और जो मेन है इंग्रेडिएंट्स वो मैं आप लोग को अभी खुलासा कर देती हूँ, तो बता देती हूँ। तो ये रेसिपी है जिसकी मैंने जो बनाई है, जिसका यूज़ किया है, वो है footana की। आप लोग वीडियो में देख ही सकते होंगे, इसको तो हम लोग footana बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हो तो वो आपने लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने यूज़ किया है एक बड़े साइज़ का प्याज का। प्याज आपने बारीक बारीक चॉप्ड कर लेना है। फिर एक हरी मिर्ची ली है, अदरक लिया है और लहसुन लिया है। अदरक को जो है आपने अच्छे से खींच लेना है। धनिया है और ये सौंफ है जो मोटे वाले सौंफ होते हैं। ये फुटाने हैं। फुटाने मैंने यहाँ पे एक कटोरी ली है, आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसका जो कवर आप लोग देख रहे हैं ऊपर जो ब्राउन कलर का है वो आपने निकाल लेना है अच्छे से। फिर मैंने यहाँ पे ये कुटी हुई धनिया है, जो खड़ी धनिया होती है, उसको आप लोग ने बारीक ना कूट लेना है। तो चलिए मसाले भी मैं बता देती हूँ। नमक, मिर्ची पाउडर, हल्दी, अजवाइन, जीरा पाउडर और ना मेन इसमें सबसे जो है मैगी मसाला, आमचूर पाउडर और चाट मसाला, ठीक है। आप इसमें चाहे तो आमचूर पाउडर थोड़ा सा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। जिनको ज़्यादा चटपटा अच्छा लगता है कचौरियाँ, वो थोड़ा सा आमचूर पाउडर ज़्यादा डाले। लेकिन ना पता है kachori जो है ना वो चटपटी ही थोड़ी सी अच्छी लगती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख चुके हैं मसाले, तो आप लोग ने मसाले अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हो, डिपेंड इस पे करता है कि आप कितने लोगों के लिए बना रहे हो, ठीक है। तो चलिए अभी जो इसके जो फुटाने के जो ब्राउन वाले कवर हैं वो हम लोग कवर निकाल लेते हैं, क्योंकि ये ऐसे ही पीसेंगे तो वो अच्छे नहीं लगेंगे, वो मुंह में बजेंगे। तो इनको अच्छे से मैंने निकाल दिया है। एक आधी जो है, एक हाथ दो यहाँ पे रह गए होंगे। तो चलिए यहाँ पे इसका हमने बारीक पाउडर बना लिया, आप लोग देख सकते हैं पाउडर मैंने कितना बारीक बनाया है। तो आप लोग ने भी ठीक इसी तरीके से बनाना है। और इसमें अच्छे से ये जो मसाला ये जो हमने बनाया है, इसका बहुत अच्छे से आपने इसमें हाथ से ऐसे दबा दबा के देख लेना है। एक आध दो रह गए होंगे, वो ग्राइंडर में बारीक नहीं हुएँगे तो आपने वो निकाल देना है। तो चलिए बढ़ते हैं गैस की तरफ। यहाँ पे एक मैंने पैन ले लिया है। पैन में आप अपने हिसाब से तेल ले सकते हैं, आप जो भी तेल खाते हैं अपने हिसाब से आप तेल वो ले लीजिए। फिर यहाँ पे हरी मिर्ची डाल देना है। हरी मिर्ची को थोड़ी देर उसमें रहने दें। हरी मिर्ची थोड़ी सी पक जाती है ना तो वो भी अच्छा ही लगेगा, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे जो खड़ी सौंफ है, जो मोटी वाली सौंफ होती है, अगर आपके पास पतली वाली है तो आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हैं। सौंफ तो सौंफ होता है। और यहाँ पे खड़ी हुई कूटी धनिया मैंने डाला है और सात से आठ लहसुन की कलियाँ उसको बारीक चॉप्ड करके आप डाल दें। और अदरक को ना याद रखें ना, खिस के ही डालना है अदरक। वो बारीक बारीक काट के डालोगे तो वो मुंह में ना फिर बचती है। कुछ लोग को वैसा पसंद है तो आप लोग वैसा डालें, और जिनको अदरक खिस के डालना है वो खिस के डालें। चॉइस इज़ योर. तो चलिए यहाँ पे आप लोग को पता ही है मैं हमेशा ढक ढक के पकाती हूँ, नहीं तो ये फेस पे उड़ते हैं। जलने से अच्छा है कि कोई भी काम अच्छे से करो, बचा के करो, सावधानी से करो। तो यहाँ पे ना इनको बहुत अच्छे से ना भून लेना है, ठीक है। कम आंच पे भूनना है, बहुत ज़्यादा आंच ने आपने फ्लेम को जो है यहाँ पे तेज़ नहीं रखनी है, तो जल जाएंगे ये, भूनने की जगह ना जल जाएंगे। तो यहाँ पे जो हमारे प्याज थे जो बारीक बारीक कटे हुए थे वो हमने इसमें डाल दिया है। डालने के बाद प्याज को भी आप, आप गैस का जो फ्लेम है वो तेज़ कर सकते हैं, मीडियम फ्लेम पे आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, बट ध्यान ये रखना है कि प्याज जो है यहाँ पे आपके जलने नहीं चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इनको ढक दिया है। ढकने से, स्टीम से कोई भी चीज़ है, कोई भी सब्जी है, वो बहुत ज़्यादा बहुत जल्दी पक जाती है अच्छे से। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्राउन हो गया है, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा और ब्राउन करूँगी इनको, क्योंकि सब्जी जितनी, मसाले जितने पकते हैं सब्जियों में उनका जो टेस्ट है, पूरी में जो उनका टेस्ट है, कचौरी में जो उनका टेस्ट है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। जो कचौरी में जो हमारा मेन है मसाला वो यही है, तो इसको अच्छा नहीं बनाएंगे तो कचौरियाँ कैसी अच्छी लगेंगी हमारी। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से इनको भून लेना है। तो अब ये यहाँ पे अच्छे से ब्राउन जो हमारे हैं वो थोड़े से भून गए थे, बहुत अच्छे से हो गए थे। तो हमने इसमें जो फुटाने का आटा जो था हमारा, जो हमने पीसे थे मिक्सी में, वो इसमें डाल देना है ग्राइंड करके अच्छे से। और एक बार मैं बार बार बता रही हूँ, आप लोग ने एक बार ज़रूर चेक कर लेना है, उसमें कहीं कुछ खड़े खड़े फुटाने तो नहीं रह गए हैं, नहीं तो फिर वो दांत में ऐसे बजेंगे तो वो अच्छे नहीं लगेंगे। उससे क्या होगा, कचौरी भी जो है वो आपकी फट सकती है, तेल में उड़ सकती है, क्योंकि फुटाने जो है तेल में जाने के बाद उड़ेंगे तो कचौरियाँ भी उड़ सकती है। इसीलिए आपने थोड़ा सा सावधानी से बनाना है और अच्छे से चेक कर लेना है उनको।
पीसने के बाद फुटानों को, जो फुटाने का जो आटा रहेगा, उनको बहुत अच्छे से चेक कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। डालने के बाद जैसे मैं चला रही हूँ, जिस वे में मैं चला रही हूँ, आपने वैसे ही चलाना है अच्छे से उसको दबा दबा के, ताकि वो बहुत अच्छे से पक जाए और एक भी लम्स इसमें ना रहे। तो अच्छे से ये थोड़े से भून गए थे। आपने ना चार से पाँच मिनट कम आँच पे, थोड़ा सा मीडियम आँच पे या फिर कम आँच पे, बस जलने नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है आप लोगों ने। तो मसाले जो भी है मैंने आप लोग को पहले ही मेंशन कर दिए थे, मसाले मैं यहाँ पे क्या क्या यूज़ कर रही हूँ, तो वो हमने इसमें डाल देना है। डालने के बाद बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है, ठीक है। धीरे धीरे हाथों से मिक्स कर लेना है, इसमें एक भी ना लम्स नहीं रहने चाहिए। आप ये जितना ही ज़्यादा भूजोगे ना उतनी ही ज़्यादा ना इसकी जो खुशबू है वो सौंधी सौंधी खुशबू आएगी, बहुत ही अच्छी आ रही थी भूंजते भूंजते। पता है, पता चलता है कि कोई सब्जी मतलब पक गई है, उसके मसाले कच्चे रह गए हैं। तो मैं यहाँ पे ना थोड़ा सा पानी का यूज़ कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है आपने, एकदम से पानी एक ही जगह नहीं डालना है, छिड़कते हुए डालना है, थोड़ा सा पानी का छिड़काव करना है ऐसे हाथ में लेके, जैसा कि मैंने इस वीडियो में किया है। तो थोड़ा सा पानी डालने के बाद आप लोग इसको अच्छे से मिला लें। पानी डालने से क्या होगा, जो हमारे मसाले हैं, जो हमारा ये कचौरियों का जो स्टफिंग मसाला है वो अच्छे से भून जाएंगे, पक जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ही धीरे धीरे करके आप लोगों ने इसको बहुत अच्छे से भून लेना है, क्योंकि क्योंकि कचौरियों में जो पूरा स्वाद आएगा वो इसी का आएगा। तो मुझे यहाँ पे लगा थोड़ा सा और पानी डालना चाहिए, ज़्यादा ही भर भर लग रही थी ये, तो मैंने यहाँ पे और थोड़ा सा पानी इसमें ऐड किया है। एक ही बार ऐड नहीं करना है, मैं बार बार बता रही हूँ आप लोगों को। आप लोग को ऐसा लगेगा अरे दो बार तो पानी ऐड करना है तो क्यों ना पूरा एक ही बार डाल दिया जाए, नहीं, ऐसा नहीं करना है, ज़्यादा गीला हो जाएगा, फिर आप उसको सुखाते रहेंगे सुखाते रहेंगे, स्वाद बिगड़ जाएगा। तो यहाँ पे ये एकदम परफेक्ट ना बन गई हैं। तो इसको ना पाँच से दस मिनट आप गैस पे ही रहने दें, ठीक है। गैस बंद कर दे और गैस पे ही ढक्कन लगा के इसको छोड़ दे। उससे क्या होगा, स्टीम से जो ये है अच्छे से पक जाएगी। और तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, हमको इसको हाथ में लेके ऐसा देख लेना है इसके गोले बन रहे हैं कि नहीं। अगर इसके गोले बन रहे हैं तो पता है एकदम ये परफेक्ट है वो इसकी स्टफिंग करने के लिए कचौरियों में। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से हो गए हैं। अभी हमको इनको मैं पेट एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। प्लेट में हम लोग निकाल लेंगे इसको, थोड़ा सा हम लोग ठंडा कर लेंगे। आप हवा में ठंडा करना चाहते हो वैसा कर लो, नेचुरल एयर में कर लो, नहीं तो आप कूलर, पंखा, एसी लगा के, फ़ैन लगा के, जैसे आप लोगों ने इसको ठंडा करना है आप ऐसे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अच्छे से इसको ना फैला देना है एक थाली में और रख देना है ठंडा होने के लिए। तो अब बारी आती है यहाँ पे हमारा आटा गूँथने की। जो कचौरियाँ जो है उसका जो मेन है वो आटा।
अब आटा नहीं गूँथेंगे तो उसकी स्टफिंग कैसे करेंगे हम लोग? तो यहाँ पे मैंने आटा अपने ख़ानदान के हिसाब से ले लिया है, परिवार के हिसाब से मैंने आटा ले लिया है। और आटे में ना थोड़ा सा तेल डालना है। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है, थोड़ा सा गुनगुना गर्म करके आप लोग वो डाल दें और थोड़ा सा नमक डाल दें और हाथ से इनको अच्छे से मैश कर ले और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के यहाँ पे इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो चलिए यहाँ पे जो हमारे आटा है वो अच्छे से मिक्स हो गया है। मैंने उसका एक अच्छा पूरा डो मैंने बना लिया है और साथ ही मैंने इसमें ना थोड़ा सा घी लगा के ऊपर इसको छोड़ दिया है। घी लगाने से क्या होगा, ये जो हमारी कचौरियाँ है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी, क्रंची बनेगी, कुरकुरी बनेगी। तो यहाँ पे 10 से 15 मिनट हो गए थे। आप चाहो तो इनको आधा घंटे एक घंटे ना छोड़ सकते हो, बहुत अच्छी बनेगी कचौरियाँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा देती हूँ, मैंने इनको यहाँ पे मसल लिया है। मसलने के बाद भी ना ये अच्छे से आकार नहीं ले रही थी, मतलब गोल गोल करते हुए ना ये फट जा रही थी। और ये अगर ऐसा राउंड बनाते बनाते ये फट जाए, मतलब अभी इनको मसलने की और ज़रूरत है, कूटने की और ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप वीडियो में देख सकते हो, वो बर्तन में वो अच्छे से नहीं होगा, एक हाथ से नहीं होगा। जो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस वाली वुमेन है उनसे अच्छे से हो जाएगा, इजीली हो जाएगा। बट मेरे को यहाँ पे दोनों हाथ का मैंने यूज़ किया है। और प्लेटफॉर्म पे अच्छा प्लेटफॉर्म आप अपना साफ़ कर लो, थोड़ा सा ऑयल हाथ में लगा लो या फिर घी लगा लें और उसको बहुत अच्छे से आप प्लेटफॉर्म पे अच्छे से मैश कर ले, एकदम अच्छे से कुटाई कर ले उसकी। यहाँ पे देख सकते हैं जो आटे का जो डो है वो मैंने प्लेन अभी हो गया है वो, है ना। तो बनने के लिए अभी वो आटा जो है हमारा वो तैयार है। तो हम लोग आ जाते हैं उसके मसाले की तरफ जो हमने बना के रख दिया था। तो ये बहुत अच्छे से पूरी तरीके से ये ठंडे हो गए हैं। आपने याद रखना है ना, ठंडा ही लेना है, ठीक है। और इनको फिर थोड़ा सा हाथ से मसल दे, जो भी लम्स वगैरह हैं तो वो बहुत अच्छे से ना मिक्स हो जाएंगे, वो नहीं रहने चाहिए। तो थोड़ा सा धनिया डाल दे ऊपर से, धनिया डालने के बाद थोड़ा सा इधर उधर और मिक्स कर ले, ठीक है। तो चलिए अब बारी आती है यहाँ पे हमारी जो मेन है, आटा लेना है और उसको उसके अंदर जो मसाला है वो उसमें ठूस डालना है। तो यहाँ पे गोल कर लेना है बहुत अच्छे से, आप अपने हिसाब से साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने उसमें आटा लगा लिया है। आटा लगाने के बाद उसकी छोटी छोटी गोल गोल ऐसी कटोरिया कटोरी टाइप ना आटों की आप लोग ने बना लेनी है। बनाने के बाद उसमें जो उसका स्टफिंग जो हमने तैयार किया था, फुटानों की जो स्टफिंग है, मसाले हैं, वो आपने उसमें अच्छे से ना भर देना है। भरने आप आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा भर सकते हैं, लेकिन कचौरियों में ना थोड़ा सा कम ही भरे तो वो ठीक है। भर लेंगे और अच्छे से हाथों से ना उसका जो मुंह है ऊपर से वो लॉक कर देंगे, नहीं तो कचौरियाँ जो है तेल में जाने के बाद वो खुल जाती हैं।
तो आप लोग देख सकते हैं मैंने कैसे बनाया है, तो आप लोग ने सेम वैसे ही बनाना है, ठीक है। तो चलिए इसी जैसा हमने पहले बनाया था सेम यूज़ करते हुए वैसा दूसरा भी बना लेना है। यहाँ पे ना मैं इनको बेल नहीं रही हूँ, मैं इनको बेलन से नहीं बेलती हूँ, मैं कभी भी कचौरियाँ नहीं बेलती हूँ। जैसे मैं कर रही हूँ ना ऐसे गोल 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 चारों चारों तरफ हाथ घुमा के, इससे क्या होता है ना जो मसाले रहते हैं वो चारों तरफ फैल जाते हैं। और इसके जो किनारे हैं, जो गोल गोल वाले साइड है ना, वो आप लोग ने ना किनारी बहुत अच्छे से दबा देना है, नहीं तो वो मोटा रह जाएगा तो वो ना तेल में पकेगा नहीं, बीच का जो है वो पक जाता है और जो साइड के रहते हैं ना वो पकते ही नहीं हैं, ठीक है। तो कचौरी आधी आधी पक जाती है, आधी कच्ची रह जाती हैं। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये मैंने बना लिए हैं, बहुत ही इजी है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। जिनको बेल के आता है वो लोग अपना बेलन यूज़ कर सकते हैं कचौरियाँ बनाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे तेल गरम हो गया है, तेल सही गरम है कि नहीं आप लोग ने छोटा सा एक आटे की गोली जो है उसमें डाल के देखना है। अगर वो आटे की गोली ऊपर आ जाती है तो आपका तेल एकदम सही है कचौरियाँ डालने के लिए। तो यहाँ पे कचौरी आप लोग ने बहुत ही ध्यानपूर्वक बहुत ही सावधानी से डालना है, जलना वलना नहीं है किसी को, ठीक है। कचौरी डालने के बाद उनको आप अल्टा पलटा कर दे, थोड़ा सा उलट पलट दे, दोनों साइड से अच्छे से पका ले। ये तेल जो आप डालेंगे ना, देखो मैं चम-, चम्मच से मैं ऐसा कचौरियों के ऊपर जो मैं तेल डाल रही हूँ वो कचौरियों को फुलाने के लिए ना बहुत ही मदद करता है। कचौरियाँ इतनी अच्छी फूल जाती हैं, अगर आप तेल चम्मच से उसमें डालोगे, कचौरियों के ऊपर डालोगे तो पता है बहुत अच्छे से हो जाता है, बहुत अच्छे से फूल जाती है कचौरियाँ, फटती नहीं हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारी कचौरियाँ हो गई है, मैंने निकाल ली है। ठीक उसी तरीके से हम लोग ने और भी जो हमारी कचौरियाँ है सेम उसी प्रोसेस में बहुत अच्छे से तल लेनी है। आपने याद रखना है गैस का फ्लेम आपने बहुत तेज पे तो बिल्कुल ही नहीं रखना है। तेज पे ऐसा होगा कचौरियाँ जो है ऊपर से पक जाएगी और अंदर का जो हमारा जो थोड़ा बहुत जो आटा कभी कहीं मोटा कहीं पतला रह जाता है ना, तो वो नहीं पकेगा आप लोग का, तो फिर कच्ची कच्ची खाओगे तो अच्छी लगेगी। तो चलिए ठीक है, तो यहाँ पे ये जो हमारी कचौरियाँ है ये अच्छे से बन के एकदम तैयार हो गई है। तो मैं आप लोग को यहाँ पे दिखा देती हूँ, आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये बन गई हैं और कुरकुरी बनी है, क्रंची बनी है। ये थोड़ी सी ना पता है अभी ना गरम थी यार, बहुत गरम लग रहा था हाथों में, फिर भी मैंने आप लोग को उसको थोड़ा सा तोड़ के दिखाने का कोशिश किया है। I hope कि आप लोग को वो समझ में आ गया होगा कि क्रंची बनी है, स्वाद बनी है, टेस्टी बनी है, ठीक है।
तो आप लोग देख सकते हैं इसके जो मसाले हैं वो भी बहुत अच्छे से पक गए हैं। और यहाँ पे जो मैं आप लोग को ये सब्ज़ी दिखा रही हूँ ना, ये सब्ज़ी ना मैंने अपनी पहले वाली वीडियो में बताई है, आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हो। मनारस, बनारस की फेमस सब्ज़ी आलू मटर, ऐसा मैंने करके उसमें लिखा है। प्लेन रेसिपी है। इन कचौरियों के साथ आप दही के साथ खाओ या चटनी के साथ खाओ, मायोनीज के साथ, अचार के साथ, आप जैसे कंफर्टेबल हो वैसे खाओ। ये ये जो कचौरियाँ है ना यार, ये सच में अच्छी लग रही थी, पता है, बहुत ही टेस्टी। मेरा, मैं ना दावा करती हूँ कि आप लोग ने कचौरियाँ बहुत खाई होगी, आलू की कचौरी तो दाल की कचौरी, प्याज की कचौरी, बेसन की कचौरी, लेकिन आप लोग ने ना इस तरीके से ना बनी हुई कचौरियाँ, ये फुटाने से बनी हुई कचौरियाँ ना नहीं खाई होगी। बना के खाओ, बहुत ही टेस्टी लगती है। और पता है स्वाद कब देता है? जब आप इनको ना बासा खाते हो सुबह चाय के साथ। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।